आउजबिल्लाहिमने शेक्तानी रजीम बिसमिल्लाहिर रह्मानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम। इस्टूंस उम्मीद करता हूँ कि आप सब खेरेच से और आप सब को वैलकम ऑनलाइन MCAT ECAT क्लासेस में। इस्टूंस पास पेपर सॉलुशन सीरीज का हमने आगास किया था इससे पहले NTS-DAO University of Health Sciences के Chemistry, Physics, English 2009 के पेपर सॉल्फ किये जा चुके हैं और आज हम श्टार्ट करने जा रहे हैं NTS-DAO University of Health Sciences का पेपर 2010 को सॉल्फ करने के लिए यादरे इस्टूंस के ये Explanatory Videos इस चैनल की प्लेइलिस में मौझूद है आप वहां से इनको हासिल कर सकते हैं अगर आप हमारे WhatsApp में शामिल नहीं तो आप 0333 2243031 पर राप्ता करके हमारे WhatsApp गुर्प का हिस्सा भी बन सकते हैं इस्टूंस पहला सवाल है हमारे पास Choose the letter or phrase that is most nearly opposite in the meaning हमें मालूम करना है Antonyms इस्टूंस यादर है कि हमने English की Classes का आगाज भी कर दिया है जिसमें हम Tenses अपने complete कर चुके हैं और आगे हम प्रोसीड करते जा रहेंगे तमाम चीज़ें आप को इसी चैनल पर मिलती रहेंगी वो students जो कहीं और किसी institute से preparation नहीं कर रहें उनके लिए तमाम तर वीडियो इस चैनल पर upload की जाती रहेंगी हमें Antonium ढूंड़ना है अब हमारे पास word है convenient convenient का मतलब क्या होता अकसर हमें लोग कहते हैं अगर आपको convenient हो तो यह काम कर लीजिए यानिकर आप आसानी से यह काम कर स लगते हैं तो इसका उलट क्या होगा एक ही लवज हमारे सामने आ रहा है discomfort तो इसका answer क्या बन जाएगा option number B discomfort इस तरह आसान लवजों में अगर आप सवाल को अपने आपके साथ दोराएंगे तो जवाब खुद बखुद आपके सामने पॉप होता वह आपको नजर आएगा अब हमाया पागला वर्ड है esteem किसी भी चीज की हद तक पहुंच जाना या हद तक जाकर उससे महबत करना शुरू कर देना अब एक ही लवज हमारे सामने नजर आना शुरू हो गया है हमें hatred अब आते है एनिस का option number C सही जवाब था अब इस और हमारे सामने आता है एक comprehension passage हर आते है नाइम में पिछा ता हम ने देका था इसको परते है Preventing a war is difficult it is part of high politics feelings run high attempts to bring about peace are open to misunderstanding instead of bringing people together attempts at peacemaking sometimes set them further apart the path of the peacemaker is indeed hard the UN has succeeded in a few cases in bringing peace where there was no peace before but in a great many cases the results have not been satisfactory The world is full of little quarrels between nations. Any one of these little quarrels might be responsible for the outbreak of a new world's war. But let us not despair, for there is one part of the work, UN, that fill us with hope. This is the work of fighting against the social evils. क्या बात हो रही है का जा रहा है कि वार को रोकना मुच्किल है, इसमें politics है, फिलिंग्स मौजूद है, UN ये काम करता है, हर मर्तबा काम्याब नहीं होता, लेकिन UN काम्याब हुआ हुआ है, आपस में लड़ाई जगड़े को रोकने पे. Paragraph समझने के बाद सवाल पर आते हैं, आपकी success होगी जब आप direct up answer की तरफ आजाएंगे, The UN has remained more successful in, UN in में से किस काम पे ज़्यादा successful रहा है, क्या bringing people of world together में, नो उपर हमने लिखा के miss हुआ, preventing war amongst nations, उसने का नहीं वो लड़ेंगे, preventing war within the nation, ending misunderstandings, एक काम वो कर सका है, fighting against the social evils, उपर statement अब नजब भी आ रहा है, तो option अब D हमारा सही जवाब हुआ, According to the passage, peacemaker's path is very hard because of, क्यों बहुत ज़ाथा मुश्किल है peacemaker का काम करना, misunderstandings भी बढ़ती है, high politics भी है, high feelings भी है, और आपस में जगडे रहते हैं, तो ये सारे के सारे इसके सही जवाब हैं, इसलिए option number E is the right answer, Now identify the word or phrase that needs to be changed for the sentence to be correct, अगर आपने tenses के lectures नहीं देखे हैं, तो अभी आप लोग प्लेइलिस में जाके tenses के lecture देख लें, क्योंकि tenses अगर आपको clear हैं, तो इनके answers आप easily कर सकते हैं, हमने एक article पर lecture पढ़ा था और ये answer उससे हमें मिलता है, We were shocked by the sight of a terrible accident, E, no error का मतलब है कुछ भी खलत नहीं है, आप article को जाके दुबारा पढ़िएगा, यहां पर a नहीं आएगा, एक specific accident का जिकर किया जा रहा है यहां पर, और हमने पढ़ा है कि जब भी specific बात का जिकर किया जा रहा होता है, तो हम वहाँ पर दा का इस्तवाल करते हैं, तो option number C हमारे पास गलत है, of I यहां पर नहीं होगा, articles का lecture जरूर देख लीजेगा, तो आपको यह भी असान होता रहेगा, which of these mounting records open in winter, सवाल किया जा रहा है कि इन में से, कौन सी चीज गलत लिखी वी है, तो याद रहे, यहां पर remain नहीं, बलके remains आएगा, option number C, यहां पर correct होना चाहिए, sentence के लिए, choose the word most similar in meaning, जी similar word ढूणना है, similar word से क्या मुराद है हमारी, उसके जैसा, यानि synonym, progress का मतलब होता है, आगे बढ़ना, इससे मिलता जुलता, इससे मिलता का कॉंसल अफ्जम में नज़र आ रहा है, growth, ठीक है, तो option number E, हमारे पास सही जवाब हो जाएगा, then है, inhabitant, inhabitant का सानुनी मोता इस्टोंस हमारे पास, dweller, अब हमारे पागला सवाल क्या है, complete the sentence by choosing the most appropriate word from the given letter, seven of us cannot dash into this small car, two of us had dash better, साथ के साथ लोग यहाँ पर नहीं बैठ सकते, दो लोगों को ट्या करना पड़ेगा, अब देखिए, seven of us cannot pour into this small car, हम liquid नहीं है जो pour किये जाएगे, seven of us cannot fall, हम गिरने की बात भी नहीं कर रहे हैं यहाँ पर, seven of us cannot join into this small car, seven of us cannot combine in this small car, हमारे पास option number C, इसका सही जवाब है, seven of us cannot squash into the small car, two of us had better drop out, आपको हर एक option रखकर, अपनी sense को भी इस्तमाल करते वे आंसे के तरफ पहुंचना होता है, next question हमारे पाद, the doctor dashed me to eat more fruit, doctor ने क्या किया है, doctor ने आपको मश्वरा दिया है, लेकिन वो दे चुका है, इसलिए आप उसको second form ED के साथ इस्तमाल करेंगे, तो जुमला क्या बन जाएगा, the doctor advised me to eat more fruit, option number C, हमारे पास इस सवाल का दुरुष जवाब हुआ, इस वो मीट करता हूँ, कि आपको यह तमाम questions clear थे, इंशालला next video lecture में, हम इस solution series को आगे बढ़ाएंगे, अपने friends के साथ, इस lecture को share कीजिएगा, ताकि उन तक भी तमाम information पहुँचे, अपना बहुत ख्याल लखेगा, आप सब लोग, अल्ला हाफिस,